हेलो फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाने वाले हैं pumpkin की सब्ज़ी, जिसे हिंदी में हम कद्दू के नाम से भी जानते हैं। आधे लोगों की भूख तो तभी मर जाती है जब उन्हें पता चलता है कि आज कद्दू की सब्ज़ी बनी है। तो यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि आखिर प्रॉब्लम कहाँ है। हो सकता है कि आपके जो कद्दू बनाने का तरीका है वो थोड़ा सा अलग हो, क्योंकि मैं जिस तरीके से कद्दू की सब्ज़ी बनाती हूँ, मेरे घर के हर सदस्य को ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि ये जो सब्ज़ी है ये कितनी मसालेदार और साथ ही साथ कितनी टेम्पटिंग लग रही है। इसे आप रोटी चावल किसी के साथ भी खाइए, हर किसी के साथ इसका जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो आज मैं वही रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अब यहाँ पर इस सब्ज़ी को बनाने के लिए मैंने आधा किलो ये कद्दू ले लिया है। इसमें जो बीज का जो रेशा होता है और बीज होता है उसे मैंने निकाल लिया है। इसे आपको अच्छे से वॉश कर लेना है, धो लेना है और इसके जो पीछे का जो छिलका है इसे आपको अच्छे से निकाल लेना है और साथ ही साथ इसे पीसेस में आपको काट लेना है। इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें हैं जो मसाले में यूज़ होंगी, वो हैं लहसुन। लहसुन करीब 20 से 25 कलियां हैं, लहसुन हमें ज़्यादा चाहिए इसमें। टमाटर दो मैंने ले लिया है मीडियम साइज़ का, एक अदरक का टुकड़ा है, एक हरी मिर्च है और एक थोड़े बड़े साइज़ का प्याज है। प्याज का थ्री फोर्थ भाग जो है, मतलब आधे से थोड़ा सा ज़्यादा हमें मसाले में पीस लेना है और एक चौथाई भाग जो है हमें बारीक काट करके रख लेना है। अब यहाँ पर सबसे पहले हमें इस कद्दू को काटना है। कद्दू का जो ये पीछे का हार्ड छिलका होता है इसे हमें निकाल देना है और इसे पीसेस में काटना है। अब इसे कितने बड़े पीसेस में काटना है आइए मैं आपको बता देती हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कद्दू को मैंने किस तरह से छील करके बड़े पीसेस में काटा है। कद्दू को बहुत छोटे पीसेस में मत काटिए, नहीं तो पकते पकते ही ये बिल्कुल सब्ज़ी घुल जाती है और पता ही नहीं चलता कि आखिर आपने किस चीज़ की सब्ज़ी बनाई है। तो ये इतने बड़े बड़े और मोटे आप पीसेस रख दीजिए। अब इन सब पीसेस को आप एक गहरे बर्तन में डाल दीजिए। यहाँ पर अब हमें इस कद्दू में कुछ मसाले ऐड करने हैं। सबसे पहले मैंने डाला है हाफ टी स्पून के करीब हल्दी और इसके बाद ऐड किया है हाफ टी स्पून गरम मसाला। यहाँ पर हाफ टी स्पून मैंने नमक भी ऐड कर दिया है इसमें। यहाँ पर इन सारे मसालों को अच्छे से कद्दू में मिक्स कर दें और ढक करके आप थोड़ी देर इसे रख दें। अब आइए हम कर लेते हैं पहले मसालों की तैयारी। तो जैसा मैंने दिखाया था टमाटर और प्याज, ये सारी चीज़ें मैंने चॉप कर ली हैं। अब इनका हमें एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है, तो आइए हम इन्हें पहले पीस लेते हैं। पीसते वक्त आप पानी का यूज़ मत कीजिए, क्योंकि यहाँ पे टमाटर और प्याज जो है उसमें सफिशेंट पानी है और आराम से उसमें जो जूसेस हैं उसी से ये मसाला पीस करके रेडी हो जाएगा। और अब ये बाकी के जो टमाटर हैं वो भी हम इसमें डाल करके पीस लेते हैं। तो ये हमारा मसाला जो है बिल्कुल पीस करके रेडी हो गया है। अभी आप इसे साइड में रख दें और गैस पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है।
यहाँ पर मैंने तीन से चार टेबल स्पून सरसों का तेल डाला है। ये सब्ज़ी आज मैं सरसों तेल में बनाऊँगी। अगर आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं है तो आप जो भी तेल यूज़ करते हैं वो आप डाल सकते हैं। अब ये जैसे ही हमारा तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, यहाँ पर हम डाल देंगे हाफ़ टी स्पून के करीब ज़ीरा। यहाँ पर ज़ीरे के साथ ही आप थोड़ा सा हींग इसमें डाल दें। ये दोनों ही चीज़ें जैसे ही तेल में थोड़ी सी भुन जाएँगी, हम यहाँ पर डाल देंगे वन टीस्पून के करीब कसूरी मेथी। यहाँ पर कसूरी मेथी तेल में डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा सब्ज़ी का, तो ये आप स्किप ना करें, ज़रूर डालें। और अब हम ये जो पीसेज हैं हमारे pumpkin के, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ये सारे pumpkin के पीसेस हमने कढ़ाई में डाल दिए हैं। अब यहाँ पर हमें इन्हें बिना ढके फ्राई करना है और इस फ्राई करने के प्रोसेस में ये करीब 50 से 60 परसेंट पक जाएँगे। तो आप देख सकते हैं किस तरह से pumpkin जो है बिल्कुल रिड्यूस हो गया है। शुरू में जब हमने pumpkin डाला था तो बिल्कुल कढ़ाई हमारी भरी हुई थी, लेकिन अभी देखिए पकने के बाद थोड़े से जो पीसेस हैं वो श्रिंक हो गए हैं और ये थोड़े फ्राइड भी नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर अब सारे pumpkin के पीसेस को मैं साइड में कर दे रही हूँ ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है उसमें वो बिल्कुल कढ़ाई के बीच में जमा हो जाए, क्योंकि उसी तेल में अभी हमें मसाला भी फ्राई करना है। आइए हम pumpkin के जो पीसेस हैं उन्हें हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ सारे pumpkin के पीसेस लगभग मैंने निकाल लिए हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कढ़ाई में इतना तेल हमारा बचा हुआ है, हम और बिल्कुल भी एक्स्ट्रा तेल इसमें नहीं डालेंगे और इसी तेल में हमें मसाला या प्याज जो भी है फ्राई करना है। तो मैंने जैसा कि बताया था वन फोर्थ जो प्याज है उसे हमें बारीक चॉप करके रख लेना है। ये वही चॉप किया हुआ प्याज है, ये मैंने इस तेल में डाल दिया है। अब धीरे धीरे आप इसे थोड़ा सा फ्राई कर लें और जैसे ही ये हमारा फ्राई हो जाएगा, हम ये जो पिसे हुए मसाले हैं हमारे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब सिर्फ हमें इस मसाले को अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब यहाँ पर कुछ मसाले भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। सबसे पहले मैंने डाला है हाफ टी स्पून के करीब हल्दी। इसके साथ ही हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है। अब यहाँ पर बाकी की चीज़ें हम बाद में डालेंगे। हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला करके इसका ढक्कन लगा दीजिए और तीन से चार मिनट के लिए हमें इसे पकने देना है। अब यहाँ पर तीन से चार मिनट हो चुके हैं। आप देखिए मसाला जो है कितना अच्छा लग रहा है, कलर भी इसका बहुत अच्छा आया है। लेकिन अभी जो हमारा मसाला है वो पूरी तरह से पका नहीं है। अब हमें इसे बिना ढके ही पकाना है। अब यहाँ पर मसाला तो हमारा भुन ही रहा है, साथ ही साथ हम कुछ सूखे मसाले भी इसमें ऐड कर देते हैं ताकि मसाले के साथ वो मसाले भी भुन जाएं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने डाला है हाफ टी स्पून के करीब गरम मसाला पाउडर। उसके बाद यहाँ पर मैंने वन टीस्पून के करीब धनिया पाउडर डाल दिया है और साथ ही साथ वन फोर्थ टी स्पून के करीब हम डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर। और यहाँ पर अब हम डाल देंगे हाफ टी स्पून के करीब कश्मीरी लाल मिर्च। इससे सब्जी का जो कलर है वो बहुत ही बढ़िया आ जाएगा। इन सारी चीज़ों को इस मसाले में मिक्स करते हुए मसाले को अभी हमें थोड़ा और भूनना है। और अब इसे भूनते हुए करीब मुझे तीन से चार मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं मसाले का कलर और मसाला जो है हमारा थोड़ा सूख भी गया है। यहाँ पर हमने उस थोड़े से तेल को ही यूज़ किया है, इसलिए बहुत ज़्यादा आपको तेल सेपरेट होता हुआ नज़र नहीं आएगा। लेकिन मसाले की बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है, इसी से पता चल रहा है कि हमारा मसाला भुन करके बिल्कुल रेडी हो चुका है। यहाँ पर वो जो जार था जिसमें हमने मसाला पीसा था उसमें थोड़ा मसाला लगा है, तो हम उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही साथ आधा कटोरी और हम इसमें पानी ऐड करेंगे, क्योंकि gravy हमें थोड़ी सी अभी पतली चाहिए। इसमें हमें pumpkin को जो 50 परसेंट अभी नहीं पके हैं उन्हें भी पकाना है। तो यहाँ पर आप gravy जो है उसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं और ज़रूरत पड़े तो हम आगे और भी इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है पूरे pumpkin के पीसेस और इन्हें अच्छे से आप मसाले में मिला दें। यहीं पर आप इस सब्ज़ी और मसाले का टेक्सचर देख सकते हैं और इसे देख करके ही आपको इसके स्वाद का अंदाज़ा हो रहा होगा। अब यहाँ पर इस gravy में इस pumpkin को हमें थोड़ा सा पकाना है, क्योंकि आप pumpkin को अगर देखेंगे तो बीच से जो पीसेस हैं वो थोड़े वाइट नज़र आ रहे हैं। इसका मतलब है कि थोड़ा सा इनमें अभी भी कच्चापन है। तो इस gravy के साथ हमें पकाना है इसे। तो gravy हमारी उसके हिसाब से थोड़ी सी थिक लग रही है मुझे। थोड़ा सा और पानी डाल करके हम इसे पतला कर लेंगे और अब हम इसे ढक देंगे और चार से पाँच मिनट इसे अच्छे से पकने देंगे। तो यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देखिए ये फाइनल हमारी सब्ज़ी का लुक है, कितना टेम्पटिंग। और अब जो तेल है वो भी आपको ऊपर नज़र आ रहा होगा, क्योंकि pumpkin में जो तेल था वो भी अब सब्ज़ी में मिल गया है। तो ये सारा जो है ये मिल करके इस सब्ज़ी को इतना टेम्पटिंग बना रहा है और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है फ्रेंड्स। इस तरह से एक बार अगर आप बना करके ये सब्ज़ी देखेंगे तो कभी भी आप जो कद्दू है वो लाना भूलेंगे नहीं। जब भी आप मार्केट जाएंगे तो याद से आप कद्दू लेकर के ज़रूर आएंगे। तो फाइनली हमने इसमें चॉप्ड ये जो धनिया है वो डाल दिया है। धनिया से इस सब्ज़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है और इसको हमने सर्व कर लिया है। आप देखिए इसका टेक्सचर और एक एक पीस आपको अलग से नज़र आ रहा होगा, लेकिन एक एक पीस जो है ये बिल्कुल भी पक चुका है। ऐसा नहीं है कि पीस जो है हमारे पके नहीं हैं, लेकिन यहाँ पर हमने जो पहले इसे फ्राई करके निकाल लिया था उसकी वजह से ये एक एक पीस बिल्कुल अलग-अलग सा नज़र आ रहा है। और चावल के साथ, रोटियों के साथ, किसी के साथ भी इस सब्ज़ी को आप खाएं, इसका टेस्ट जो है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। तो I hope friends आज की ये pumpkin की रेसिपी जो है ये आपको ज़रूर पसंद आई होगी। आप अगर इस तरीके से pumpkin की सब्ज़ी बनाएंगे तो शायद ही घर में कोई ऐसा होगा जिसे ये सब्ज़ी पसंद ना आए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह की एक सिंपल और इनोवेटिव रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए thank you, good bye, take care.